वेलकम टू माई चैनल आज का टॉपिक है लौ ओफ कंजर्वेशन ओफ लीनियर मोमेंटम मेकैनिक्स का सबसे छोटा और आसान टॉपिक भी आप इसे कह सकते हैं सबसे पहले हम यहां इसकी स्टेट्मेंट देखेंगे बाद में इसका जो प्रूफ हैं वो करेंगे प्रूफ बहुत सिंपल है बहुत छोटा है कुछ दिनों से हमारे चैनल पे BSEMSE के रिगार्डिंग जो वीडियो लेक्चर्स हैं टॉपिक के वो नहीं आप आ रहे थे इस बीच हमने Physics Practical Viva and Assignment के जो वीडियो लेक्चर हैं वो हमने अप्लोट किये हैं तो वो आप देख सकते हैं काफी यूसफुल हैं आपके लिए छले स्टर्ट करते हैं और आज से यह सृरीज स्टर्ट हो रही है मेकैनिक्ट की और अगर आप इसे Classical मेकैनिक्स में भी पढ़ रहे हैं तो आप यहाँ से जौइन कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं यह जो series है वो continuously चलेगी आगे ठीक है और आज का यह lecture number two है इससे पहले lecture one हमारा newton's laws of motion पे था वो भी हमारे channel पे ही आपको मिल जाएगा और यह lecture two है law of conservation of linear momentum तो देखे सबसे पहले हम start करते है statement से तो देखे statement जो यहाँ पे आप देख रहे हैं exam में as it is लिक कर आ सकते हैं ठीक ह तो यहाँ पे statement हम पढ़ते हैं the total linear momentum of a system of particles free from the action of external forces and subjected to their mutual interaction remains constant no matter how complicated the forces are ठीक है तो यहाँ पे तो mathematically अगर हम देखें तो dpy dt is equal to zero यह हमारा indicate करता है law of conservation of linear momentum को ठीक है तो पी हमारा यहाँ पे क्या है linear momentum है और dpy dt क्या हो गया rate of change of linear momentum is equal to zero ठीक है तो यह यहाँ पे वही चीज़ लिखी हुई है dpy dt is equal to zero p हमारा linear momentum है और यही हमें प्रूफ करना है ठीक है law of conservation of linear momentum के प्रूफ में हमें dpy dt को zero के equal लाना है और यही हमारा indication है law of conservation of linear momentum का तो चलिए सबसे पहले हम प्रूफ देखते हैं तो यहाँ पे दिखें हमारा जो यह notes है exam में कैसे आपको proof लिखना है साथी आपको किस तरीके से यहाँ पे define करता हुआ अगर कोई आप equation लिख रहे हैं उसको कैसे define करेंगे और कैसे क्या है तो यह पूरा notes है exam में किस तरीके से लिखना है यह उसके regarding है और यहाँ पे पहले हम इस notes को देखते हैं बाद में simple सा proof हम अलग rough पे करके देखेंगे ठीक है तो देखें सबसे पहले जब हम प्रूफ अपना स्टार्ट करेंगे तो हमें सबसे पहले जो न्यूटन का second law of motion है उसको यहाँ पे लिखना पड़ेगा mathematically according to Newton's second law of motion f is equal to dp by dt यह हमारा क्या है equation 1 है और यह कहां से हमने लिखा है Newton's के second law of motion से लिखा है तो यहाँ पे Newton's second law of motion क्या है पहले हम थोड़ा उसको discuss कर लेते हैं तो देखें जो Newton's का second law of motion है वो क्या कहता है कि the rate of change of linear momentum of a body is proportional to the applied force ठीक है यह जो है statement है Newton's second law of motion का जिसे law of force भी कहा जाता है ठीक है तो यहाँ पे f क्या है applied force है और यह किसके proportional है यह rate of change of linear momentum के proportional है ठीक है तो यहाँ पे जब हम proportionality का जो यह symbol है इसको जब हटाएंगे तो यहाँ पे equal करके यह जो k है जिसको proportionality constant कहते हैं वो यहाँ पे हम लिख देंगे ठीक है तो k dpy dt बाद में यह k हमारा इसको हम 1 ले लेते हैं 1 इसको let कर लेते हैं क्योंकि यह proportionality constant है हमारा k ठीक है तो यहाँ पे हमारा f is equal to dpy dt आ जाएगा और यही equation हमने सबसे पहले हमें प्रूफ में यूज करनी है ठीक है बाद में आगया है इसी को ही जब हम आगे प्रूफ करते हैं linear momentum का जो formula होता है sorry linear momentum जो equal होता है mass और velocity के product के है ना तो वो यहाँ पे हम p की जगा पुट कर देते हैं mv तो हमारा यह जो है differentiate होके m हमारा constant है आगे लिखा जाएगा dv by dt जो क rate of change of velocity होता है जो की acceleration a के equal होता है तो यहाँ पे f is equal to ma हमारा आ जाता है तो यही आपने यह वाला formula भी पढ़ा होगा कि Newton's second law of motion क्या होता है f is equal to ma होता है है ना statement में आपने यह वाला formula पढ़ा होगा बाद में जब आप इसको पूरा प्रूफ करते हैं तो f is equal to ma आता है तो य यह रही बात हमारी Newton's second law of motion की law of force की जिसको हमने mathematically आपको बताया पर यहाँ पर जो हमारा यह main यह formula था f proportionality dp by dt त तो इसको जब हमने यह इसका symbol हटा के equal लगाया तो k हमारा यह constant आया और k की value जब हमने f रखी तो f is equal to dp by dt आया और यही जो equation है यही जो है न्युटन आता है second law of motion है और इसी को हम अपने proof में सबसे पहले यूज करेंगे तो यह equation 1 हो गई अब यहाँ पर f यहाँ हमने हमने बता दिया कि f हमारी क्या है applied external force है जो की particle system के particles पे act कर रही है ठीक है यह हमने यहाँ पर लिग दिया उसके बाद हमारा क्या होगा if for an isolated system अगार हमारा system isolated है तो external force f है वो किसके equal होगा 0 के equal होगा क्योंकि isolated system में जो force है हमारा external force वो क्या है absent है force वहाँ पे लगी नहीं रहा है तो f हमारा क्या रखा जाएगा 0 ठीक है तो dp by dt भी हमारा क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा जब हम यह f is equal to 0 equation 1 में लिखेंगे तो यहाँ पे equation 1 हमारी क्या जाए ठीक है और यहाँ पर आगे लिखा हुआ भी है from equation 1 ना उसके बाद जो है हमारा linear momentum का जो formula होता है है ना जो हमारा formula होता है linear momentum का linear momentum peak इसके equal होता है mass और velocity के product के equal होता है तो इसको हम equation number 2 पुट करेंगे फिर हम इसको differentiate करेंगे इस पुरी equation को with respect to t हैना t के respect में जब हम differentiate करेंगे तो हमारा यहाँ पर आएगा dp by dt is equal to m dv by dt m हमारा constant जो है इसको treat किया जाएगा तो m हम आगे लिखेंगे dv by dt आजाएगा बाद में यह जो dv by dt है यह हमारा क्या है rate of change of velocity है जो कि हमारा किसके equal होता है acceleration के equal होता है dv by dt is equal to a तो यहाँ पर हम a m a तो यहाँ पर यह किसका formula आगया यह force का formula आगया m a है ना तो dp by dt is equal to f है ना तो m a की जगह हम f लिख देंगे force का formula होता है force के equal होता है m a फिर यहाँ पर isolated system में f हमारा क्या था 0 था है तो dp by dt is equal to 0 यह proof हो चुका है ठीक है तो यहाँ पर अब देखिए last में हम क्या लिख लिखेंगे that is the total linear momentum of the system remains constant okay बाद में आप इसे थोड़ा define करेंगे and thus in the action of external force the linear momentum of the particle is conserved and this is the conservation theorem of free particles यह जो line है ना conservation theorem of free particles यह बहुत important है भई यह हमारी जो theorem यह कहां से आई है यह conservation theorem of free particles से आई है ठीक है तो I hope आपके लिए यह वीडियो useful रहा होगा और वीडियो अगर useful रहा है वीडियो अच्छा लगा है तो please वीडियो को like करें साथी channel को subscribe करें mechanics और classical mechanics के और भी आगे की जो series के वीडियो इनको पढ़ने के लिए और अपने friends में share करिए साथी bell icon पे press जरूर कर दीजेगा और please subscribe my channel ठीक है thank you thank you all of you guys bye bye